Welcome to the Pathshala. जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारे Grammar की 50 दिन की क्लासेस चल रही है। Grammar में पूरी तरीके से मास्टर हासिल करने की 50 दिन की क्लासेस चल रही है। 15 दिन की क्लासेस हम कर चुके हैं, आज हम करेंगे 16वें दिन की क्लास। हम लोग tense पढ़ रहे थे। Tense में मैंने बताया था कि ये वाला लेक्चर जो होगा वो सबसे ज़्यादा डाउट पे बेस्ड होगा। डाउट पे बेस्ड वो मैंने आज सारे डाउट्स लिए हैं जिन पे क्वेश्चन बनाए जाते हैं। इनके अलावा और किसी पे क्वेश्चन बनते नहीं हैं, आपको बस सिर्फ जनरल जानकारी होनी चाहिए। तो जितने भी 7-8 टाइप के क्वेश्चन बनते हैं tense पे, जितने तरीके के डाउट्स हो सकते हैं, वो सारे के सारे डाउट्स मैंने लिए हैं। इसके अलावा मैंने इससे पहले वाले लेक्चर्स में भी आपको चीज़ें क्लियर करने की कोशिश की है, लेकिन आज जिस भी तरीके का डाउट होता है tense में, वो डाउट मैंने लेने की कोशिश की है। एक आध डाउट भी मैंने छोड़ा नहीं है। इन एनी केस अगर बच जाए तो आप मुझे व्हाट्सएप में मैसेज कीजिएगा कि सर ये डाउट्स रह गया है। और जैसे कि हम बात करते हैं कि ये हमारा माइंड बाउल है, इसमें हम करेंगे क्या, वीडियो को पॉज करेंगे, 15 दिन की क्लासेस फिल करेंगे, रिवाइज करेंगे, क्योंकि बहुत कुछ होता है उसमें। आपके जो डाउट्स हैं जो मैंने बढ़ाए हैं, जो एक्सेप्शंस हैं, एक्सेप्शंस पे इस वक्त फोकस कीजिए कि जितने भी अपवाद टाइप के हैं, जितने भी रूल्स ऐसे हैं जो आपको कंफ्यूज कर रहे हैं, उनको अलग नोटबुक पे रखिए, उनको रिवाइज कीजिए, वही फाइनली देखना आपको एग्जाम में आएंगे। वैसे मैंने अपना जो क्लासेस रखा है वो इसी के नियर अबाउट रखा है कि आपको डाउट और डाउट की चीज़ें जो है बिल्कुल ईजी हो जाए। तो मैंने डाउट को आपको ईजी बनाने की कोशिश की है, जो जनरली टीचर नहीं करते हैं। अब यहाँ पे जो है हमको करना क्या है, 15 दिन की क्लास तो फिल करनी करनी है, आज 16वें दिन की क्लास भी फिल करनी है, तो हमें डाउट जो है क्लियर करना है। तो आज मैं सारे डाउट्स ले रहा हूँ। और टीयर 2 की क्लासेस जो है ये आप अपने पास जानकारी रखिए, लोगों तक स्प्रेड कीजिए कि टीयर 2 की क्लासेस हम कराने वाले हैं, बहुत अच्छे से कराने वाले हैं। अगर किसी की गलती से भी जो है टीयर 1 में मार्क्स अगर मिस हो जाए तो वो टीयर 2 के दम पे ही आगे निकल सके। अगर आप में से किसी ने ये ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, इसका लिंक चैनल के अबाउट सेक्शन में पड़ा हुआ है। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप इस पर अपनी क्वेरी सेंड कर सकते हैं। मेरे पास तकरीबन 1200 के आसपास डेली मैसेज आ रहे हैं। इतने मैसेज का जवाब देना पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन मैं इनमें से उन क्वेश्चंस को छांट रहा हूँ जो क्वेश्चन मैं क्लास में डिस्कस कर सकूँ। तो जो अच्छे क्वेश्चन है, जो मुझे लगता है सारे स्टूडेंट को जो है जवाब मुझे देना चाहिए कि ये ये डाउट्स हो सकता है, इसको क्लियर रखो, तो वो सारे क्वेश्चन लेके मैं बीच में अभी एग्जाम के पहले वो एक दो क्लास लेके वो सारे के सारे डाउट डिस्कस करूंगा, ताकि सारे स्टूडेंट को उस तरीके के डाउट्स ना हो दोबारा चल के। इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, इसे स्प्रेड कीजिए और लोगों तक और उन बच्चों तक जिनको इस चीज़ इसकी ज़रूरत है, जिनके पास कोचिंग्स वगैरह नहीं है। और एक बात मैं आप लोगों से और कहना चाहता हूँ कि लास्ट टाइम क्या हुआ, मैंने वीडियो डाला, अब उस वीडियो को किसी बंदे ने लाइक के बजाय डिसलाइक कर दिया। तो लाइक और डिसलाइक करना बंदे का अपना हक है, कोई मेरी वीडियो पसंद भी कर सकता है, पसंद नहीं भी कर सकता है। अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है, आप अपना प्यार दिखाना चाहते हो कि हाँ सर काम अच्छा कर रहे हैं, सर मेहनत कर रहे हैं, तो आप उसको रिजल्ट दे के दिखाओ। क्या रिजल्ट दे के दिखाओ? अब गाली वगैरह मत इस्तेमाल करो, क्योंकि एक स्टूडेंट ने गुस्से में आके जो है गाली दे दिया। ये चीज़ें सही नहीं है कि आप किसी को गाली दो। बंदा यार मेरा खुद का अपना हक है, अगर मैं किसी की वीडियो देख रहा हूँ तो यार मुझे नहीं पसंद आ रहा है तो मैं डिसलाइक करूँगा, लाइक करूँगा, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप 10 स्टूडेंट पढ़ो या 100 स्टूडेंट पढ़ो, आप जितने लोग भी पढ़ोगे मैं आपको पढ़ाऊँगा, जो भी मेरे से बन पाएगा वो मैं करूँगा। बट ये आप लोग ना करो, क्योंकि गर्ल्स वगैरह भी रहती हैं। अब ये चीज़ें नीचे डिस्कशन में और कमेंट सेक्शन में रहे तो ठीक नहीं रहता। वैसे मैंने वर्ड्स ब्लॉक कर रखे हैं, लेकिन लास्ट टाइम पे क्या हुआ कि मैं ये कमेंट अप्रूव नहीं करना चाहता था, लेकिन मैंने जानबूझ के कमेंट अप्रूव कर दिया था ताकि इस चीज़ को मैं आपको बता सकूँ कि ये चीज़ नहीं करना है। आपको करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ अपने आप पे कॉन्सेंट्रेट करना है। जो रहता फैला रहा है उनको रहता फैलाने दीजिए, आप अपना कॉन्सेंट्रेट कीजिए, आप रिजल्ट दीजिए। आप जब रिजल्ट देंगे तो मुझे खुशी होगी कि हाँ मैंने थोड़ी मेहनत की है और आपको फ़ायदा मिला है। अगर आपका रिजल्ट नहीं आया तो कोई फ़ायदा नहीं होगा यार, कुछ भी कर लो आप। चलिए अब बात करते हैं tense में, tense के डाउट्स की। डाउट नंबर वन, ये सबसे जब, बड़ी बात है कि डाउट होती कहाँ है। एक तो देखो इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है tense से कि दो सेंटेंस होते हैं, sentence number one, sentence number two, दोनों को ऐड किया जाता है। अब दोनों को ऐड करने के बाद एक सेंटेंस फॉर्म किया जाता है। तो एसएससी करती क्या है, या तो इस पार्ट में जो है वो एरर रखेगी या तो इस पार्ट में एरर रखेगी। अब अगर इस चीज़ का नॉलेज नहीं होगा कि जब दो सेंटेंसेस को ऐड करते हैं तो स्ट्रक्चर कैसे फ्रेम करते हैं, मतलब पहले का स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, दूसरे का स्ट्रक्चर क्या फ्रेम होना चाहिए, अगर ये आपको जानकारी नहीं है तो आप पक्का क्वेश्चन एरर करने वाले हो। तो स्ट्रक्चर, एक तो मैंने आपको बताया था कि अगर सेंटेंस पास्ट से स्टार्ट हो, क्या हो, पास्ट से स्टार्ट हो, तो आप सेंटेंस को पास्ट में रखते हो, पास्ट से स्टार्ट हो तो पास्ट में रखते हो। लेकिन सिर्फ पास्ट के लिए हमने बताया था, प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए चीज़ नहीं बताई थी, क्योंकि क्वेश्चन सिर्फ पास्ट में ही पूछता है। और दूसरी चीज़ है कि ये जो स्ट्रक्चर कॉम्बिनेशन होता है, तो मैं आपको ये बता दूं कि स्ट्रक्चर कॉम्बिनेशन कैसे होता है। एक स्ट्रक्चर मैंने लास्ट टाइम पे आपको बताया था कि सपोज कीजिए कि एक एक्शन हो गया और दूसरा एक्शन हो गया, समझ रहे हैं ना, एक एक्शन हो गया दूसरा हो गया। ये क्या होता है, पहले फिनिश होता है। क्या होता है, ये पहले फिनिश हो रहा है, ये बाद में फिनिश हो रहा है। अब इसको मैंने बताया था कि आप जो है जो पहले फिनिश होता है उसको क्या रखो, पास्ट परफेक्ट में, किसमें, पास्ट परफेक्ट में, और इसको सिंपल पास्ट में, जो बाद में होता है उसको सिंपल पास्ट में रखो, और जो पहले फिनिश हो जाता है, जो काम खत्म हो जाता है, उसको पास्ट परफेक्ट में रखो। मतलब क्या है कि पास्ट में दो एक्शन, ध्यान रखो कि पास्ट में दो एक्शन हो रहे हो, क्या हो रहा हो, पास्ट में दो एक्शन हो रहे हो, एक पहले खत्म हो जाए उसके बाद दूसरा स्टार्ट हो। तो पहला जो खत्म होता है पास्ट परफेक्ट में रखते हैं, दूसरा क्या होता है सिंपल पास्ट में रखते हैं। अब देखो एक सिचुएशन ये भी बनता है कि अगर एक्शन वन जारी रहे, एक्शन टू जारी रहे, मतलब एक्शन वन भी साथ में चलता रहे, एक्शन टू भी साथ में चलता रहे, तो अगर दोनों कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में है तो आप क्या करोगे, दोनों के लिए जो है क्या लगाओगे, पास्ट कॉन्टिन्यूअस, दोनों के लिए क्या लगाओगे, पास्ट कॉन्टिन्यूअस। तो समझ रहे हैं आप कि अगर दोनों जारी हो, समझिएगा ध्यान से, एक फिनिश होने के बाद दूसरा स्टार्ट हो रहा है तो आप क्या करोगे, पास्ट परफेक्ट और सिंपल पास्ट का जो कॉम्बिनेशन लोगे, और अगर दोनों जारी हो तो पास्ट कॉन्टिन्यूअस और पास्ट कॉन्टिन्यूअस का लोगे। और इसी में क्या होता है, सिंपल पास्ट और सिंपल पास्ट का भी स्ट्रक्चर बनाया जाता है। क्या होता है, सिंपल पास्ट और सिंपल पास्ट का भी स्ट्रक्चर बनाया जाता है सेम चीज के लिए, कि दोनों काम बाद में हो और दोनों काम चलते रहें, while someone doing this you did this. तो ये चीज भी ये होता है कि और एक चीज और इसमें होती है, ये कॉम्बिनेशन कंफ्यूज होता है, मैं स्ट्रक्चर इसीलिए आपको बता रहा हूं कि एक काम चलता रहे दूसरा काम हो, एक काम चलता रहे उसी दौरान दूसरा काम हो, दोनों काम चलते रहे तो हम क्या करते हैं, कॉन्टिन्यूस कॉन्टिन्यूस लगाते हैं या सिंपल पास्ट सिंपल पास्ट लगाते हैं। लेकिन अगर एक काम जारी हो और दूसरा उसी दौरान दूसरा काम हो, जैसे कि माँ माँ मेरी खाना बना रही, उसी वक्त दरवाजे पे किसी ने नॉक किया, तो माँ मेरी खाना बना रही, इसको हम कॉन्टिन्यूस फॉर्म में रखेंगे और जो किसी ने नॉक किया उसको हम सिंपल पास्ट में रखेंगे। तो अगर एक जारी हो, क्या हो, एक कॉन्टिन्यू हो और दूसरा उसी वक्त हो, क्या हो, दूसरा उसी समय हो, हैपन हो उसी वक्त में, एट दैट पॉइंट, तो जो जारी हो उसको कॉन्टिन्यूअस, क्योंकि जो जारी रहता है उसको कॉन्टिन्यूअस में रखते हैं तो उसको कॉन्टिन्यूअस में रखेंगे, और जो उसके बाद हो उसको सिंपल पास्ट में रखेंगे। तो ये चार तरीके के स्ट्रक्चर होते हैं जो डाउट क्रिएट करते हैं। सबसे ज्यादा जो पूछा जाता है वो ये वाला स्ट्रक्चर पूछा जाता है और ये वाला स्ट्रक्चर पूछा जाता है। ये दोनों स्ट्रक्चर कभी नहीं पूछे जाते, कंफ्यूज कराने के लिए सिंपल पास्ट और सिंपल पास्ट का स्ट्रक्चर आपसे पूछ सकता है। तो चार तरीके के स्ट्रक्चर होते हैं। एक तो होता है कि जब हम पास्ट परफेक्ट और सिंपल पास्ट लगाते हैं, मतलब दोनों जो सेंटेंस है वो पास्ट में हो, एक गुजर जाए मतलब एक खत्म हो जाए फिर दूसरा स्टार्ट हो, और क्या हो पास्ट में दोनों एक साथ हो रहे हो, तो उसके लिए पास्ट कॉन्टिन्यूअस पास्ट कॉन्टिन्यूअस या सिंपल पास्ट सिंपल पास्ट का कॉम्बिनेशन लगाते हैं। और एक ये हो कि एक जारी हो उसी दौरान दूसरा हो, तो हम जो जारी रहता है उसके लिए कॉन्टिन्यूअस फॉर्म इस्तेमाल करते हैं और जो तुरंत मतलब उसके साथ होता है तो सिंपल पास्ट लगाते हैं। बस इसमें आपको ये देखना पड़ेगा कि वो भी जारी ना रहे, वो भी जारी रहे तो स्ट्रक्चर आप ये वाला फॉर्म करोगे। तो आप समझ रहे हो कि स्ट्रक्चर किस तरीके से फॉर्म करोगे। अब चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे when I was writing a book, Sudhir ji is arrived, Sudhir ji arrived, when I was writing, ये कौन सा है, ये लास्ट वाला स्ट्रक्चर फॉर्म है। क्या है लास्ट वाला, कि व्हेन आई वाज राइटिंग, जब मैं लिख रहा था, सुधीर जी अराइव्ड, सुधीर जी आए। सुधीर जी आते रहे ऐसा कुछ नहीं है, यहां पे वो आए, हम लिख रहे थे उसी वक्त कोई आया। While he was watering the plants and insect hit him, तो हिटिंग हिम नहीं करोगे यहाँ पे हिट हिम। देखिए यहाँ पे एक गलती होती है कि जैसे कॉन्टिन्यूअस और कॉन्टिन्यूअस का फॉर्म होता है तो हिट हिम और हिटिंग हिम, दोनों काम जो होता है, दोनों एक्शन होता है, अगर वो कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में, मतलब अगर जारी रहे दोनों, तब तो हम कॉन्टिन्यूअस कॉन्टिन्यूअस का फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। अदरवाइज हम क्या लगाते हैं, एक को कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में रखते हैं, दूसरे को सिंपल पास्ट में रखते हैं। तो आप देख रहे हैं कि स्ट्रक्चर कैसे बन रहा है, तो इस चीज को ध्यान से समझिएगा। अब डाउट जैसे टू इधर रिवर्स डायरेक्शन में मैंने कट किया, लेकिन नंबरिंग ठीक है कोई नहीं। While my mother was singing I was sleeping. अब देखो यहाँ पे कॉन्टिन्यूअस कॉन्टिन्यूअस का फॉर्म है। क्या है कॉन्टिन्यूअस कॉन्टिन्यूअस फॉर्म इसलिए है क्योंकि while my mother was singing, जब मेरी माँ सो मतलब गाना गा रही थी तो मैं सो रहा था। समझ रहे हो ना कि मैं भी सो रहा था, मेरी माँ भी गाना गा रही थी, तो दोनों कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में है। While I was writing this chapter my wife was watching TV. अब यहाँ पे राइटिंग के साथ हिट किया किसी ने, मतलब वाटरिंग के साथ हिट किया या राइटिंग के साथ सुधीर जी आए, तो सुधीर जी आते रहे ऐसा नहीं है, लेकिन यहाँ पे while I was writing this chapter, जब मैं ये चैप्टर लिख रहा था तो my wife was watching TV, तो मेरी जो बीवी है वो टीवी देख रही थी, तो वो कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में थी। तो जब दोनों कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में हो तो हम दोनों को कॉन्टिन्यूअस में रखते हैं। क्या रखते हैं, दोनों को कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में रखते हैं, पास्ट कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में रखते हैं। समझ रहे हैं आप?
अब पहला वाला स्ट्रक्चर जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, the patient had died before the doctor come, सबके पहले लेटर कैपिटल कर लीजिएगा। The patient had died, patient मर चुका था जब डॉक्टर आया। The train had departed when he reach, जब वो पहुंचा ट्रेन ऑलरेडी चली गई थी। तो आप समझ रहे हैं ना कि अगर एक एक्शन हो जाए उसके बाद हो, एक एक्शन हो जाए और उसके बाद हो, तो हम क्या करते हैं उसको पास्ट परफेक्ट और सिंपल पास्ट का कॉम्बिनेशन लगाते हैं। अदरवाइज जो हम लगाते हैं वो लगाते हैं जैसे कि दोनों कॉन्टिन्यूअस पास्ट में, ये सारे के सारे एक्शन पास्ट में हो रहे हैं, समझिएगा, ये सारे के सारे एक्शन पास्ट में हो रहे हैं। अगर पास्ट में दोनों जारी हो तो कॉन्टिन्यूअस, पास्ट में एक जारी हो उसके साथ दूसरा आए तो कॉन्टिन्यूअस और सिंपल पास्ट का, और अगर एक खत्म हो जाए पूरी तरीके से फिर दूसरा हो तो परफेक्ट और पास्ट का कॉम्बिनेशन लेते हैं, और दोनों अगर जारी रहे तो सिंपल पास्ट और सिंपल पास्ट का भी कॉम्बिनेशन लेते हैं। अब एक चीज यहाँ पे यह है, जैसे पास्ट इंडेफिनिट tense में और प्रेजेंट परफेक्ट tense में मैंने बताया था कि इनमें जो है कॉम्बिनेशन में क्या होता है, पंगा रहता है, थोड़ा सा डाउट रहता है। इसके डाउट में मैंने थोड़ा सा वहां पे क्लियर किया था, फिर मुझे लगा कि थोड़ा सा और आपको क्लियर करना चाहिए तो वापस से मैंने लिया है। अगर सपोज कीजिए कि अगर आपको पास्ट टाइम डिनोटिंग वर्ड दिया हो, क्या पास्ट टाइम एक्सप्रेशन वर्ड अगर दिया हो, पास्ट टाइम एक्सप्रेस करने वाला अगर वर्ड दिया हो, तो क्या करते हैं हम पास्ट इंडेफिनिट tense का इस्तेमाल करते हैं। अगर नहीं दिया हो तो हम प्रेजेंट परफेक्ट tense का इस्तेमाल करते हैं। ये लास्ट टाइम पे मैं बता रहा हूं, इसलिए मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं कि अगर दिया हो, क्या दिया हो, अगर पास्ट टाइम दिया हो, जैसे हमने दे दिया एगो, जैसे हमने दे दिया जो है लास्ट मंथ, जैसे हमने दे दिया जो है लास्ट वीक, तो सारा पास्ट टाइम है, लास्ट मंथ लास्ट वीक क्या है, पास्ट टाइम है। तो अगर पास्ट टाइम दिया हो तो हम पास्ट इंडेफिनिट tense का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर हम कहते हैं last week, last month, ago, तो ये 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 प्रीवियस टाइम दिया हुआ है, तो इसको मैंने वहां पे एग्जांपल के साथ क्लियर किया था। एक बार मैं फिर से दोबारा आपके जहन में ये चीज डालना चाहता हूं, अगर पास्ट टाइम दिया है तो आप क्या करोगे, जो है पास्ट इंडेफिनिट इस्तेमाल करोगे, अदरवाइज प्रेजेंट परफेक्ट tense इस्तेमाल करोगे। डाउट फाइव, सिंस और फार को लेके अभी मैं परफेक्ट tense में, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में बताऊंगा। S I N C, since and for, spelling error है। सिंस और फॉर में ये होता है कि सिंस हमको पता है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए इस्तेमाल करते हैं, पॉइंट ऑफ टाइम के लिए इस्तेमाल करते हैं, और फॉर क्या करते हैं हम, पीरियड ऑफ टाइम के लिए इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कंफ्यूजन कहां पे होता है, एक तो आपको ये पहचानना आना चाहिए कि पॉइंट ऑफ टाइम क्या होता है, पीरियड ऑफ टाइम क्या होता है। जैसे मैं यहाँ पे एक एग्जांपल लेता हूं, for five days and since five days ago. Since five days ago, जब एगो इसके साथ जुड़ जाता है तो ये वो मोमेंट बताने लगता है, पांच दिन एगो, तो वो एक मोमेंट बताने लगता है। फॉर फाइव डेज का मतलब है पांच दिन से, पांच दिन से, समझिए, फॉर फाइव डेज का मतलब पांच दिन से, सिंस फाइव डेज एगो का मतलब है कि वो एक मोमेंट जो पांच दिन पहले हुआ था। तो ये पॉइंट ऑफ टाइम है कि पांच दिन के पहले, और पांच दिन से का मतलब है कि पूरा ड्यूरेशन है।
और एक और डाउट आता है कि एडवर्ब ऑफ टाइम को लेके। एडवर्ब ऑफ टाइम में जैसे ये, ये वर्ड है दिस वीक, यहाँ स्टार्ट है, this morning, this evening, this week, this month, recently, ये सारे के सारे जो है सिंपल पास्ट में भी इस्तेमाल होते हैं और प्रेजेंट परफेक्ट में भी इस्तेमाल होते हैं। ये जब वर्ड आए तो आप सेंटेंस को दोनों तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो। कैसे? जैसे देखिए एग्जांपल, ही सा मी टुडे, ये दूसरा सेंटेंस है, he has seen me, he has seen me today, he saw me today and he has seen me today, he has seen me today. तो अगर ये वर्ड्स हैं जैसे this morning, this evening, this week, this month, recently, ये सारे के सारे जो है किसमें इस्तेमाल होते हैं? ये आप पास्ट इंडेफिनिट tense में भी इस्तेमाल कर सकते हो और प्रेजेंट परफेक्ट tense में इस्तेमाल करते हो। तो अगर इनके साथ अगर सिंपल पास्ट दिया हो या प्रेजेंट परफेक्ट तो दोनों सही होता है। तो एक तरीके से डाउट होता है कि हम सिंपल पास्ट और प्रेजेंट परफेक्ट क्यों इस्तेमाल करते हैं, इनके साथ क्या इस्तेमाल करेंगे। तो ये वर्ड याद रखिएगा कि this morning, this evening, this week, this month, this year, तो दिस लगा रहेगा, मतलब उसमें एक तरीके से आपको पास्ट टाइम भी शो कर रहा होगा और करंट टाइम भी शो कर रहा होगा। तो ऐसे जितने भी एडवर्ब ऑफ टाइम होते हैं उनके साथ हम सिंपल पास्ट भी इस्तेमाल करते हैं और प्रेजेंट परफेक्ट tense भी इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरीके के जो है डाउट होते हैं। अब जैसे मैंने एक चीज और वहां पे बताई थी कि आ, एक ये थोड़ा सा एग्जाम्पल अलग जगह हो गया है, मैं इसको ऑलरेडी अभी बता चुका हूँ, फिर भी एग्जाम्पल देख लीजिए, यहाँ पे समझ लीजिए। मैंने कहा कि अगर दोनों कॉन्टिन्यूस फॉर्म में हो तो हम सिंपल पास्ट का भी इस्तेमाल करते हैं, दोनों में सिंपल पास्ट का इस्तेमाल करते हैं। While she cooked I wrote a book, जब वो खाना लिख रही थी तो मैं, जब वो खाना पका रही थी तब मैं बुक लिख रहा था। While they played we studied, while they played जब वो खेल रहे थे तो मैं पढ़ रहा था। When my daughter played I worked, जब मेरी लड़की जो है खेल रही थी तो मैं काम कर रहा था। तो इसमें क्या है ना कि ये भी कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में है, किसमें? कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में है। तो जब भी दो चीजें कॉन्टिन्यूअस में हो तो कॉन्टिन्यूअस कॉन्टिन्यूअस का कॉम्बिनेशन लगाओ या सिंपल पास्ट का सिंपल पास्ट का, दोनों सही होता है। तो समझ रहे हैं, इसमें भी डाउट होता है कि कई बार लड़के गलत कर देते हैं, बट कंफ्यूज मत होइएगा। जैसे ये हो गया, अभी मैंने बताया कि जो पास्ट टाइम डोनेटिंग होती है, last year, last week, last month जो है, the other day and ago, ये सारे के सारे जो वर्ड है ये पास्ट टाइम डोनेटिंग वर्ड है, इनके साथ हम प्रेजेंट परफेक्ट का इस्तेमाल नहीं करते हैं, ध्यान रखिएगा, इनके साथ हम प्रेजेंट परफेक्ट का इस्तेमाल नहीं करते हैं। और जितने भी tense से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, जितने भी tense से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं वो इनसे मैक्सिमम बनते हैं, मतलब 80% क्वेश्चन इन्हीं डाउट से बनते हैं। जैसे एगो को लेके बहुत आता है, एगो दे दिया आपको, अब एगो के बाद आपको इस्तेमाल क्या करना होता है, सिंपल अगर एगो दिया हो बगैर सिंस के तो आप इस्तेमाल करोगे सिंपल पास्ट, क्या इस्तेमाल करोगे? Simple past. लेकिन अगर जैसे सिंस 5 डेज एगो, इसमें आप सिंपल पास्ट इस्तेमाल नहीं करते हो, इसमें आप सिंपल पास्ट इस्तेमाल नहीं करते हो। और एक और कंफ्यूजन रहता है कि सिंस एंड फॉर सिर्फ प्रेजेंट perfect continuous tense में नहीं लगता है, ये परफेक्ट tense में भी लगता है, perfect continuous tense में भी लगता है। इसको चल के अभी हम आगे देखते हैं कि हम present perfect continuous tense, past perfect continuous tense और फ्यूचर perfect continuous tense अभी आज पढ़ने वाले हैं। तो समझ रहे हैं ना कि ये जो आठ डाउट है जो मैंने लिए हैं, इनको कायदे से रिटेन कीजिएगा। इन पे 80% क्वेश्चन इन्हीं पे बनते हैं। इसके अलावा सिंस और फॉर पे बनते हैं जो कि प्रेजेंट परफेक्ट और पास्ट परफेक्ट और परफेक्ट tense में इस्तेमाल होते हैं। उसमें भी सिर्फ आपको चेक करना होता है कि पॉइंट ऑफ टाइम कौन है, पीरियड ऑफ टाइम कौन सा है। तो अभी आगे चल के हम उसकी डिटेल ले रहे हैं, लेकिन एक बार इसको फिर से समझ लीजिए कि जितना भी हमारा जो है अगर पेयर ऑफ वर्ड्स है, जैसे पेयर ऑफ सेंटेंसेज हैं कि एक एक्शन हुआ दूसरा एक्शन हुआ, अगर एक हो चुका है फिर दूसरा हो रहा है तो हम जो हो चुका है उसको पास्ट परफेक्ट में लेते हैं और जो अभी हुआ है उसको हम सिंपल पास्ट में लेते हैं। दोनों कॉन्टिन्यूस फॉर्म में हो तो दोनों कॉन्टिन्यूस लेते हैं, अगर दोनों कॉन्टिन्यूस में है तो सिंपल पास्ट सिंपल पास्ट का भी कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। एक हो रहा हो दूसरा तुरंत हो तो जो हो रहा हो उसको कॉन्टिन्यूस फॉर्म में और जो तुरंत हो उसको क्या करते हैं हम पास्ट, सिंपल पास्ट में रखते हैं। तो ये कॉम्बिनेशन आपको याद रखना होगा। फॉर फाइव डेज लिखते हैं, लेकिन अगर इसके साथ एगो ले लिया जाए, क्या ले लिया जाए एगो, तो फिर सेंस फाइव डेज एगो लिखते हैं, तो ये मोमेंट बताने लगता है। अभी फॉर और सिंस के और भी एग्जांपल लेते हैं, लेकिन अभी यहाँ पे ये देख लीजिए कि ये डाउट वाले क्वेश्चन है जो बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए अब continuous, perfect continuous tense, present perfect continuous. Present perfect continuous tense क्या होता है? अगर कोई एक्शन आपने पास्ट में स्टार्ट किया और वो अभी भी जारी हो, क्या हो, पास्ट में स्टार्ट किया हो और अभी भी जारी हो, अभी भी कंटिन्यू फॉर्म में हो, तो ऐसे जो सेंटेंसेस हैं उनको क्या करते हैं हम प्रेजेंट perfect continuous tense में रखते हैं। जैसे I have been living in Delhi for five years. हम क्या है कि पिछले पाँच साल से लगातार रह रहे हैं दिल्ली में और अभी भी रह रहे हैं। क्या कर रहे हैं, पिछले पाँच साल, पाँच साल पहले रहना स्टार्ट किया था, अभी भी रह रहे हैं। तो ऐसा एक्शन कोई जो पास्ट में स्टार्ट हो और अभी भी कंटिन्यू फॉर्म में हो तो उसको हम प्रेजेंट perfect continuous tense में रखते हैं। यहाँ पे मैं थोड़ा सा आप लोगों को इसके जो है स्ट्रक्चर की बात कर लेता हूँ कि किस फॉर्मूले के हिसाब से क्या इसका helping verb होता है वो डिस्कस कर लेता हूँ कि कभी-कभी क्या होता है कि इसमें कंफ्यूजन हो जाती है कि क्या हम आ, रखें क्या हम ना रखें, तो इसलिए एक बार मैं हल्का सा जल्दी जल्दी में आपको डिस्कस कर लेता हूँ कि अगर हम सिंपल सेंटेंस की बात करें तो स्ट्रक्चर हमारा होता है हमेशा सब्जेक्ट, इसके बाद आता है helping verb. तो यहाँ पे helping verb याद रखने की जरूरत है, हैज़ हैव होता है आपका, सिंगुलर के लिए हैज़, प्लूरल के लिए हैव, हैज़ हैव साथ में बीन लगाते हैं हम, हैज़ हैव बीन लगाते हैं, प्लस ऑब्जेक्ट लगाते हैं, प्लस सिंस और फॉर लगाते हैं, सिंस या फिर फॉर।
फॉर कब लगाएंगे? जब पीरियड ऑफ टाइम होगा। सिंस कब होगा? जब पॉइंट ऑफ टाइम होगा। अब प्लस जो भी आपका टाइम यहाँ पे गिवन होगा, सिंस फॉर के साथ टाइम लगाते हैं। लेकिन अगर यही निगेटिव सेंटेंस है तो हैज़ हैव के साथ नॉट बीन, कहाँ हैज़ हैव के बीच में नॉट आता है, एग्जैक्टली हैज़ हैव के बीच में नॉट आता है। और अगर इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो तो हैज़ आगे आ जाता है, फिर सब्जेक्ट आता है, फिर बीन करके ऐसे आता है। और अगर उसमें भी नॉट लगाना हो तो हैज़ हैव नॉट बीन करके आता है। तो इस तरीके के इसका स्ट्रक्चर बनता है। सिंस और फॉर का बस इसमें यूज़ देखना होता है। जो भी क्वेश्चन बनता है एग्जाम में वो सिर्फ इसी बात पर बनता है कि आपको ये चेक करना होता है कि पीरियड ऑफ टाइम आपको पहचानने आता है कि नहीं, पॉइंट ऑफ टाइम आपको पहचानने आता है कि नहीं। तो वेरिएशन जो इस तरीके के क्वेश्चन में करता है वो सिंस ऑफ सिंस और फॉर में करता है, पीरियड ऑफ टाइम और पॉइंट ऑफ टाइम में। तो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में जो आपको फोकस करना है वो ये फोकस करना है कि सिंस कहाँ पे लगता है और फॉर कहाँ पे लगता है। थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो बहुत आसानी से आ जाएगा। जैसे कुछ एग्जांपल लेते हैं, I have been teaching you for an hour. मैं एक घंटे से तुम्हें पढ़ा रहा हूँ, एक घंटे पहले पढ़ाना स्टार्ट किया था, अभी भी पढ़ा रहा हूँ, तो पास में स्टार्ट हुआ और अभी भी चल रहा है। और टाइम क्या दिया, एक घंटे से, तो एक घंटा क्या पूरा ड्यूरेशन है, तो इसलिए यहाँ पे फॉर लगाया है। For is use for period of time. अब कैसे करते हैं, for two years, for last two years, for five years, for last two months, for ten years, for last three weeks. और सिंस किसके लिए इस्तेमाल करते हैं, पॉइंट ऑफ टाइम के लिए। Since Monday, since the beginning, since 2008, since time immemorial. अब सिंस टाइम इमेमोरियल का होता है कि मतलब ऐसा समय जो हमको पता ही ना हो, याद ही ना हो, सिंस टाइम इमेमोरियल। तो इसके साथ सिंस लगाते हैं। ये चीज़ याद कीजिएगा कि सिंस टाइम इमेमोरियल, बाकी चीज़ें तो याद है, सिंस बिगनिंग ये चीज़ याद रखिएगा स्टार्ट से, तो लगता है कि स्टार्ट से अभी से है तो ये पीरियड हो गया, नहीं, सिंस द बिगनिंग का मतलब होता है जब स्टार्ट किया था उस मोमेंट की बात की जा रही है। सिंस टाइम इमेमोरियल मतलब उस पॉइंट की जब मुझे याद ही नहीं है, तो पर्टिकुलर ये दो पॉइंट बता रहे हैं। सिंस सेवन पी एम, सात बजे एग्जैक्टली, तो वहाँ पे पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रहा है। Since last year, since last year लगता है कि जो पिछले साल है उस पर्टिकुलर पॉइंट से। सिंस कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, अब ये देखिए, जैसे क्लॉक होता है, जो भी क्लॉक का समय हो गया सात बजे, आठ बजे, छः बजे, नौ बजे, उनके साथ होता है। स्टेज ऑफ लाइफ के साथ होता है, childhood, adolescence, part of each day, जैसे मॉर्निंग, मॉर्निंग एक फिक्स टाइम होता है, लास्ट नाइट, नून, ईटीसी। अब डेज में आता है, कैलेंडर में बात करें तो अगर डेज की बात करें तो मंडे, ट्यूसडे, डेज, डेज की बात करें अगर तो मंडे, ट्यूसडे, इन सब के साथ हम सिंस लगाते हैं। डेट्स में सेवेंथ में एट्थ जुलाई, तो सात तारीख को, आठ तारीख को जो है मई की, और आठ जुलाई को, तो ये क्या कर रहा है, पॉइंट टाइम, पर्टिकुलर पॉइंट बढ़ा रहा है। 2005 में, 2006 से, तो 2005 2006 मतलब वो पर्टिकुलर ईयर बता दे रहा है, मतलब पॉइंट बता दे रहा है। मंथ्स में मई से बात कर रहे हैं, जुलाई से बात कर रहे हैं, तो अब आपको पीरियड नहीं, एग्जैक्टली वो टाइम पता है कि मई में मंथ में स्टार्ट किया था। मई पूरा पीरियड होता है, लेकिन मई जब हम यहाँ पे कहते हैं तो यहाँ पे पीरियड का सेंस नहीं होता। मई मंथ मतलब उस पॉइंट ऑफ टाइम की बात कर रहे होते हैं कि मई का महीना।
ओकेजन जैसे होली हो गई, दिवाली हो गई, तो साल में एक बार आती है, मई जून सब एक बार आता है, 2005 2006 एक बार आया है, तो ये क्या हो गया, पॉइंट ऑफ टाइम। तो इन सब के साथ जो है हम सिंस लगाते हैं और फॉर कहाँ पे लगाते हैं, फॉर वहाँ पे लगाते हैं जब आपको पीरियड ऑफ टाइम दिखाई दे रहा होता है। तो यहाँ पे childhood, adolescence, time immemorial, since beginning, ये वर्ड्स थोड़े आपको याद रखने हैं, बाकी तो आपको सारे के सारे पता होते हैं। तो ये रिवीजन वाइज मैंने सिर्फ लिख दिया है। तो सिंस और फॉर, अभी जब हम एग्जाम्पल करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, तो वहाँ पे हम दिखाएंगे कि बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन रहते हैं, थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट रह पाओ तो क्वेश्चन कभी गलत नहीं होते हैं। चलिए बात करते हैं अब हम past perfect continuous tense की। Past perfect continuous tense क्या हो कि एक ऐसा एक्शन जो पास्ट में स्टार्ट हुआ हो और क्या हो, वो चला हो और पास्ट में ही मतलब जारी रहा हो, क्या हो, पास्ट में कुछ समय तक के लिए जारी रहा हो। तो ऐसे जो सेंटेंसेस को हैं उसको हम past perfect continuous tense में रखते हैं। An activity that started in the past, continued and finish in the past comes under past perfect continuous tense. Past में स्टार्ट, प्रेजेंट तक ना पहुंचा हो, पास्ट में ही कुछ समय तक चला हो और पास्ट में ही वो एक्शन खत्म हो गया हो। अब ये आपका प्रेजेंट है, तो प्रेजेंट तक वो पहुंचा ही नहीं हो, क्या हो, पास्ट में हो। तो ऐसे एक्शन को क्या करते हैं हम, past perfect continuous tense में रखते हैं। जैसे I had been waiting for you since morning. अब देखो यहाँ पे मॉर्निंग आया तो मॉर्निंग के साथ point of since morning. I had been waiting for you since morning, मैं सुबह से आपका इंतजार कर रहा था। तो मॉर्निंग में इंतजार कर रहा था, लेकिन अभी मॉर्निंग नहीं है। ये मैं बात इवनिंग में कर सकता हूँ, ये मैं नून में बात कर सकता हूँ, लेकिन मैं इंतजार कब कर रहा था, मॉर्निंग में इंतजार किया और इंतजार हमारा मॉर्निंग में ही खत्म हो गया, अभी इंतजार नहीं कर रहा हूँ। तो प्रेजेंट में इसका कोई लेना देना नहीं होता। पास्ट में कोई एक्शन स्टार्ट हो और पास्ट में ही चले तो ऐसे। और इसका helping verb वहाँ पे हैज have been था, यहाँ पे हैड बीन होता है। क्या होता है, हैड बीन हो। निगेटिव को लगाना होता है तो नॉट लगाते हैं साथ में, और अगर इंट्रोगेटिव बनाता होता है तो हैड हम पहले लगाते हैं। स्ट्रक्चर की मैं ज़्यादा डिटेल में बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि मैं उम्मीद कर रहा हूं कि स्ट्रक्चर आप लोग यहां तक आए हैं, it means आपको स्ट्रक्चर एटलीस्ट पता होगा। अगर किसी स्टूडेंट को स्ट्रक्चर में प्रॉब्लम है तो प्लीज़ मुझे मैसेज कीजिएगा। एक स्टूडेंट का मेरे पास मैसेज आया है, मैं उसको रिप्लाई नहीं कर पाया हूं, पर टाइम जैसे ही मिलेगा मैं उस लड़के को जो है रिप्लाई कर दूंगा कि स्ट्रक्चर कैसे मिलता है, मैं फ़ोन करके उसको बता दूंगा। तो अगर एक दो लोग रहेंगे तो मैं कॉल करके हेल्प कर दूंगा, और अगर ज़्यादा स्टूडेंट है तो फिर मैं स्ट्रक्चर एक बार डिस्कस कर दूंगा। और मुझे उम्मीद है कि आप में से ज़्यादातर लोगों को स्ट्रक्चर पता होगा। अब बात करें जो है past perfect sorry future perfect continuous tense की। Future perfect continuous tense similar way से वही होगा कि अब हम पास्ट की बात छोड़ दें, प्रेजेंट की बात छोड़ दें, अब हम आ जाए फ्यूचर में। तो अगर कोई ऐसा एक्शन हम उम्मीद लगा रहे हैं कि फ्यूचर में स्टार्ट होगा और फ्यूचर में आगे तक चलेगा, ये है हमारा फ्यूचर, फ्यूचर में इस पॉइंट से स्टार्ट होगा और फ्यूचर में ही वो कंटिन्यू रहेगा। तो ऐसे के लिए हम क्या लगाते हैं, फ्यूचर perfect continuous tense.
तो ध्यान रखिएगा पास्ट, इस एक बार फिर से समझ लीजिए कि कोई पास्ट में एक्शन चला और पास्ट में जारी रहा, पास्ट में खत्म हो गया तो past perfect continuous tense लगाते हैं। पर प्रेजेंट में थोड़ा सा डिफरेंट है, पास्ट से स्टार्ट हुआ और अभी तक चल रहा है। क्या पास्ट से स्टार्ट होकर अभी तक चल रहा है तो प्रेजेंट perfect continuous tense लगाते हैं। और फ्यूचर का क्या सीन है, फ्यूचर का फ्यूचर में स्टार्ट होगा और फ्यूचर में ही चलता रहेगा तो फ्यूचर perfect continuous tense लगाएंगे। अब इसका helping verb जान लीजिए, helping verb जानना बहुत जरूरी होता है। <coughs> सॉरी, इसका होता है shall have been, shall will, shall या विल लगाओगे और have been, shall will have been. तो ये इसका जो है क्या होता है, helping verb होता है। अब नॉट लगाना होता है तो बीन शैल विल के बीच में नॉट घुसेड़ते हो और उसके बाद क्या करते हो कि जब इंट्रोगेटिव बनाना होता है तो शैल विल को आप सब्जेक्ट के पहले लिखते हो। मैं बार बार कह रहा हूँ, मैं स्ट्रक्चर जानबूझ के नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मुझे उम्मीद है आपको स्ट्रक्चर पता होगा। जैसे I shall have been living in Delhi for five years by the end of this year, I shall have been living in Delhi for five years by the end of this year. अब यहाँ पे देख रहे हैं जो by the end of this year है, ये ये बता रहा है कि मैं जो है दिल्ली में, मैं दिल्ली में रहने लगूंगा इस साल के अंत से पांच साल के लिए। I shall have been living in Delhi for five years by the end of this year. जब ये साल का अंत होगा, अभी अंत हुआ नहीं, जब होगा तब से स्टार्ट करूंगा और पांच साल तक दिल्ली में रहने लगूंगा। तो ऐसे सेंटेंसेस को हम फ्यूचर perfect continuous tense में रखते हैं। इन पे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं बनते हैं, जो क्वेश्चन बनते हैं वो सिर्फ सिंस और फॉर को लेके बनते हैं। एक और कंफ्यूजन होता है सिंस और फार को लेके। सिंस और फॉर को लेके जनरली हम जानते हैं कि सिंस और फॉर का इस्तेमाल perfect continuous tense में होता है, चाहे वो प्रेजेंट हो, चाहे पास्ट हो, चाहे फ्यूचर हो। लेकिन नहीं, सिंस और फॉर का इस्तेमाल परफेक्ट, perfect tense में भी करते हैं, परफेक्ट tense में करते हैं, चाहे वो प्रेजेंट हो, चाहे पास्ट हो, चाहे फ्यूचर परफेक्ट tense हो, इनके साथ भी हम करते हैं सिंस और फॉर का इस्तेमाल। जैसे आपको मैंने लास्ट वाले लेक्चर में बताया है कि कुछ वर्ब के साथ आईएनजी नहीं लगाते हैं, तो जिन वर्ब के साथ आईएनजी नहीं लगाते हैं और उनके साथ हमको अगर टाइम, अगर उनके साथ हमें टाइम का यूज करना हो सिंस और फॉर के साथ, तो उनको हम किस में रखते हैं, परफेक्ट tense में। चाहे वो हम प्रेजेंट परफेक्ट में रखें, चाहे पास्ट परफेक्ट में रखें, चाहे फ्यूचर परफेक्ट में रखें। तो वर्ब के साथ जब आईएनजी जिनके नहीं लगता उनको हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में तो नहीं रख सकते, तब उनको हम परफेक्ट tense में रखते हैं। जैसे ये मैंने आपको बताया था I know you, ये नहीं होता है, आई, आई नोइंग यू नहीं होता, I know you होता है, क्योंकि नो का आईएनजी फॉर्म नहीं बनता है। अब क्या है, जैसे I have been knowing him for five years, अब यहाँ पे देख रहे हैं कि नो का आईएनजी फॉर्म बनाया है और have been लगाया, आपको लगेगा सही है। तो अगर आपने वो वर्ड मेमोराइज नहीं किए हैं, वो वर्ब मेमोराइज नहीं किए हैं, तो आप एरर कर सकते हैं। तो यहाँ पे have been के बजाय जो है I have known him for five years लगेगा, I have known him for five years. यहाँ पे कॉन्टिन्यूअस फॉर्म नहीं बनाएंगे हम, प्रेजेंट perfect continuous फॉर्म नहीं बनाएंगे, हम सिर्फ प्रेजेंट परफेक्ट फॉर्म बनाएंगे। तो ऐसे वर्ब जिनके साथ आईएनजी नहीं लगता है, आईएनजी नहीं लगता है, उनका हम कॉन्टिन्यूअस नहीं बनाते हैं, उनका हम क्या बनाते हैं, परफेक्ट बनाते हैं, अगर हमें सिंस और फॉर का इस्तेमाल करना हो। इसके अलावा भी नॉर्मल सेंटेंसेस भी जिनके साथ आईएनजी लगता है वर्ब के साथ, उनका भी हम परफेक्ट tense बनाते हैं, लेकिन इनके साथ जिनके साथ वर्ब के साथ आईएनजी नहीं लगता है उनका तो हम पक्का कॉन्टिन्यूअस फॉर्म नहीं बनाते हैं।
जैसे I have been living in Delhi for five years, I have been living in Delhi for five years, ये हमने बनाया है। लेकिन क्योंकि लिव का लिविंग बनाते हैं, I had known him for two years, अब नो का हम आईएनजी फॉर्म नहीं लगाते, इसलिए आई हैड नोन हिम, इसलिए हमने इसका पास्ट परफेक्ट बनाया है। इसका प्रेजेंट परफेक्ट भी बना सकते हो, लेकिन हम पास्ट में कहने के सेंस में इसलिए पास्ट परफेक्ट बना दिया है। अब जैसे नीचे एक सेंटेंस है, I ate nothing since morning, I ate nothing since morning. अब इसको क्या किया कि हमने सिंपल पास्ट में रख दिया, तो ये सिंपल पास्ट में नहीं रखते हैं। जब भी आपको सिंस मॉर्निंग आए, या तो आप इसको किस में रखोगे, या तो आप इसको कॉन्टिन्यूस फॉर्म में रखोगे, क्योंकि ईट का जो है आप ईटिंग बना सकते हो, तो आईएनजी फॉर्म रख सकते हो। तो या तो आप इसको हैव बीन, हैज बीन इस तरीके से बनाओ, या तो फिर आप इसको परफेक्ट में भी रख सकते हो। I have eaten nothing since morning, I have eaten nothing since morning, मैंने कुछ नहीं खाया है सुबह से, ठीक है। I have been eating nothing since morning, तो आप इसको ऐसे तो कह नहीं सकते मैं सुबह से कुछ नहीं खा रहा हूं, तो इतने लंबे ड्यूरेशन को तो नहीं बता सकते हो। आई हैव, इसलिए यहाँ पे I have eaten लगाया गया है। तो ये थोड़ा सा कॉमन सेंस भी समझना पड़ता है कि कब परफेक्ट लगाएं, कि अगर आपको दिखे कि कॉन्टिन्यूअस फॉर्म है, सेंटेंस में आपको दिखे कि कॉन्टिन्यूअस फॉर्म है, लंबा समय एक ड्यूरेशन दिखा सकते हैं, तब हम लगाते हैं। लेकिन अगर जैसे यहाँ पे I have eaten है, तो हमने सुबह कुछ नहीं खाया, क्या I have eaten nothing since morning, इसका मतलब है कि हमने सुबह कुछ नहीं खाया, सुबह से लेके अभी तक कुछ नहीं खाया है, सुबह से कुछ अभी तक। अगर यहाँ पे हैज हैव बीन लगा देंगे, अगर यहाँ पे समझिए, यहाँ पे अगर हैज बीन या फिर जैसे हैव बीन लगा देंगे आई, आई के साथ, have been eaten nothing since morning, I have been nothing eating since morning, eating since morning, क्योंकि जब भी कॉन्टिन्यूअस फॉर्म आता है उसमें आईएनजी फॉर्म वर्ब का लगाते हैं, समझ रहे हैं। तो इसमें क्या होगा कि मैंने सुबह से कुछ नहीं खा रहा हूं अभी तक, तो हम सुबह से खा तो नहीं सकते हैं, मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया है, मतलब थोड़े समय के लिए खाते हैं, एक बार के लिए खाते हैं फिर, लेकिन कहने का मतलब इस सेंटेंस का है कि सुबह भी नहीं खाया, दोपहर नहीं खाया, अभी तक नहीं खाया है, ठीक है। लेकिन जब आप इसको हैज बीन और हैव बीन के साथ यूज करेंगे, इसका मतलब है कि सुबह से कुछ नहीं अभी तक खा रहे हैं, मतलब लगातार खाने की बात हो जाएगी। और जब हैव इस्तेमाल करोगे मतलब सुबह नहीं खाया या फिर किसी और टाइम में नहीं खाया, इस पूरे समय अंतराल के दौरान किसी भी समय पे नहीं खाया, क्योंकि आपके खाने का समय बहुत छोटा होगा। लेकिन हैज हैव बीन जब लगा देंगे तो पूरे दौरान खाने की बात हो जाएगी। तो इस तरीके के सेंटेंसेस को थोड़ा सा जो है लॉजिक लगा के आपको सोचना पड़ेगा, थोड़ा सा मतलब सेंस चाहिए होता है, ये प्रैक्टिस से आ जाती है। अब इसके बाद हमको करना है प्रैक्टिस, लेकिन वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी इस वक्त मैं नहीं रखना चाहता हूं क्योंकि एग्जाम का समय है। तो मैं जो एक्सरसाइज वाली है 40-45 एक्सरसाइज कराऊंगा, क्योंकि बगैर एक्सरसाइज की ये और क्लियर नहीं होगा। एक बार आपने एक्सरसाइज कर लिया तो इस पे जितने भी मैंने डाउट बताए हैं सब आसानी से क्लियर हो जाएंगे, अच्छे से आ जाएंगे। तो मैं वो जो लेक्चर है वो जल्दी अपलोड करूंगा, हो सकता है आज की शाम को अपलोड कर दूं, रात को अपलोड कर दूं, मतलब जल्दी से जल्दी करने की कोशिश करूंगा। वोकैब की क्लास तो आनी आनी है, लेकिन वो भी जल्दी प्रैक्टिस के लिए मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी करा दूं, ताकि ऐसा ना हो कि पता चला tense आपने पढ़ लिया और एक्सरसाइज नहीं की। तो एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जिस भी बुक से प्रैक्टिस कर रहे हो उसके जो है क्वेश्चन आप लगा लो, लगा के देखो कि आप कर पा रहे हो क्या नहीं कर पा रहे हो। उसके बाद जब मैं प्रैक्टिस कराऊंगा तो प्रैक्टिस के बाद एक बार दोबारा आप करके देखिएगा कि क्या वाकई निकल पा रहा है कि नहीं निकल पा रहा है। तो जितने डाउट्स बताए हैं, जितने इंपॉर्टेंट चीजें बताए हैं, उनको अलग से लिख के आप याद करिएगा, क्योंकि इस लेक्चर में मैंने ज़्यादा डाउट पर फोकस किया है। सो अभी के लिए इतना ही, thank you.